आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे HATHWAY CABLE की, फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, साथ में देखेंगे टेक्निकल चार्ट पर क्या कह रहे हैं चार्ट्स कि आपको खरीदना चाहिए कि यहाँ पर बेचना चाहिए। आपको मालूम ही होगा डील की न्यूज के बारे में, हम यहाँ डील की कोई बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ बेसिक फंडामेंटल बिजनेस मॉडल की बात करेंगे और टेक्निकल चार्ट क्या कह रहे हैं ये बात करेंगे यहाँ पर, ताकि आपको पता लगे कि क्या रियलिटी होनी चाहिए इस स्टॉक की आगे आने वाले टाइम के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके चार्ट से। तो अगर हम सबसे पहले चार्ट पे देखें तो डेली चार्ट बनाया हुआ है आपके लिए। देखिए जब न्यूज ब्रेकआउट हुई थी वॉल्यूम के साथ में इसने तीस रुपए से बढ़कर इसका प्राइस चला गया था यहां तक, पूरा बावन रुपए तक के आसपास चला गया था, सत्तावन रुपए तक आसपास पास चला गया था। उसके बाद से कंटिन्यूअसली डाउनवर्ड फॉल चल रहा है, फिर थोड़ा ऊपर गया यहां पर चालीस तक, उसके बाद फिर थोड़ा सा फॉल चल रहा है यहाँ पर। तो एक चीज तो क्लियर है कि इसमें थोड़ा सा यहाँ पर इकतीस रुपए के आसपास कुछ सपोर्ट लग रहा है। यहाँ पर डिमांड जोन है, डील पहले होने से पहले और डील होने के बाद भी, यहाँ पर अनाउंसमेंट होने के बाद भी यहाँ पर एक इकतीस रुपए तीस रुपए के आसपास थोड़ा सा पॉजिटिवनेस नजर आ रही है। ये तो क्लियर कट आपको दिखाई देना चाहिए यहाँ पर चार्ट की बेसिस पर देखा जाए। वॉल्यूम बहुत कम हो गया है जैसा आपको पता है, देख भी सकते हैं आप इसमें चार्ट में। अगर निफ्टी की बात करें तो फ्राइडे को निफ्टी ने एक बहुत बड़ा नीजर्क रिएक्शन दिखाया, पंद्रह मिनट में सौ पॉइंट गिर गए और हमारे को स्टॉप लॉस हिट हो गया था हमारा। यहाँ पर सुपर ट्रेंड के बेसिस पर क्लियर कट डाउनवर्ड सिग्नल चल रहा है, तो अभी यहाँ पर, पर करंट व्यू से ट्रेडिंग के बेसिस पर परचेज नहीं कर सकते हैं। वहीं अगर हाई सॉरी वहीं पे अगर बुलिंजर बैंड का सेक्शन देखा जाए तो पिछले दो महीने से कंटिन्यूअसली बैंड के नीचे वाले हिस्से में काम कर रहा है, जो कि एक हेल्दी साइन नहीं है स्टॉक के लिए। यहां से अभी भी डाउनवर्ड ट्रेंड कंटिन्यू रह, रह सकता है स्टॉक का। अब अगर इसकी हम सेल्स की बात करें तो जून की जो सेल्स आई है वो करीब छियालीस करोड़ की सेल्स आई है, मार्च के कंपैरिजन में छप्पन करोड़ की सेल थी। आगे का बिजनेस कैसे होगा दो, दो, देखो दोस्तों, आपको ये चीज समझनी है कि आगे आके फाइव जी चलेगा तो ये जो सारी केबल कंपनीज हैं थोड़ा बहुत उनको इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो इस बात से आप ध्यान रखिएगा कि इसमें आगे आने वाले टाइम के लिए थोड़ा सा दिक्कत रहेगी स्टॉक में काम करने के लिए। इसकी वैल्यूएशन की बात की जाए तो मार्केट कैपिटलाइजेशन आठ हजार करोड़ की मार्केट कंपनी है। Please consult your financial adviser before investing in trading. तो कंपनी के रेफरेंस में देखा जाए तो ये कंपनी अगर आप इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं किसी भी रीजन से, अगर आपके पास कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन है तो पांच परसेंट से ज्यादा पोर्टफोलियो मत निवेश कीजिएगा। हमने ना खुद इसमें निवेश किया है, ना हमने अपने क्लाइंटेल को इसको निवेश करने के लिए एडवाइस किया है, based on certain future business growth outlook prospects of the company. और फाइव जी आने के बाद में इन सब का थोड़ा सा दिक्कत होगा। जैसे हमारा टीम है यूके में, तो उन्होंने हमें बताया है कि वहां पर फाइव जी ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है, तो ये सब ब्रॉडबैंड और टीवी कंपनीज के <clears throat> साथ में अब दिक्कत हो रही है।
ये सब मर्जर चल रहा है उनके साथ में, और वहां पर 5G is primarily source of communication for TV, net and everything. तो ये एक आपको कंसेप्ट थोड़ा समझना होगा, इस वजह से आपको फायदा रहेगा आगे आने वाले टाइम के लिए कि बिजनेस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी क्या है। प्रोडक्ट यूनिक नहीं है, ना ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, ना मार्जिन है, तो इस वजह से पीजीएम का रेफरेंस में ये मॉडल अच्छा नहीं है, इसलिए हम इसको परचेज नहीं कर रहे हैं। हमने एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट बनाई हुई है जिसमें आप अपनी मर्जी से देख सकते हैं seven mistakes to avoid in market और पीपीएफ का एक अकाउंट खोलने का आपको क्या फायदा मिल सकता है, एग्जांपल के साथ बताया। अगर आप तीस साल की उम्र में खोलते हैं तो आपके करोड़ों गुना फायदा मिले, करोड़ों फायदा मिल सकता है। और अगर हम यहाँ पर अब देखें मैकडी के रेफरेंस में, तो मैकडी नेगेटिव ही चल रहा है, कोई ज्यादा मोमेंटम नहीं है स्टॉक में, वॉल्यूम नहीं है, तो इसलिए कोई ज्यादा एक्टिविटी नहीं हो रही है। तो हमारी सलाह, अगर आपको खरीदना ही है तो आप, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन तो आप खरीद सकते हैं, वरना आप इसको अवॉइड कीजिए। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।